आज हम बात करने वाले हैं कि अगर किसी को bio data मतलब कि resume सेंड करना है, शादी लगा रहे हैं या फिर आपके घर में किसी का बहन है या फिर जो लोग भी है, अगर आपको अपना resume सेंड करना है उनके पास एंगेजमेंट के लिए, शादी के लिए, तो आप किस प्रकार से बनाएंगे, इसी के रिगार्डिंग आपको वीडियो लेकर के आए हुए हैं कि बहुत ही आसानी तरीके से आप छोटा मोटा resume आप बना सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपको हम बताते हैं। जैसे कि आपको इस इसका वेबसाइट का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, वहां पे क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर डायरेक्ट चले आएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आ जाने के बाद ये कुछ इस प्रकार का आपका इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे लिखा रहेगा स्टार्ट बिल्डिंग bio data. तो सबसे पहले यहाँ पे आपका पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे जो भी नाम लिखना है फिर फिगर चेंज करना है भी आप चेंज कर सकते हो। उसके अगेन फिगर पे क्लिक अगर चेंज करना होगा तो यहाँ पे चेंज पे क्लिक करोगे और फिगर जो भी लगाना है आप लोग यहाँ पे लगा सकते हो। और यहाँ पे जो लिखा हुआ है श्री गणेश, तो आपको यहाँ पे जो भी लिखना होगा वो आप अपने से लिख सकते हो। इतना लिखना जो यहाँ पे जो अगला लिखा है bio data, तो यहाँ पे resume भी कर सकते हैं, फिर जो भी आपको लिखना है अपने इच्छा के अनुसार आप यहाँ पे लिख सकते हो। इसके अगेन अब आपको दोस्तों यहाँ पे जो नेम का सेक्शन दिया हुआ है, तो नेम वाले पे अगर टिक करोगे नाम रहेगा, नहीं तो यहाँ पे हट जाएगा। तो नाम पे क्लिक करके आपको यहाँ पे नाम को लिखना हो। जैसे यहाँ पे हम कुछ भी नाम को लिख देते हैं, यहाँ से हमारा नाम हो गया। जैसे यहाँ पे नाम हमारा हो गया, तो इसके बाद हमें यहाँ पे है डेट ऑफ बर्थ। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है उसे आपको यहाँ से चूज करना हो। जैसे यहाँ से हम अपना जो डेट ऑफ बर्थ है उसे हम यहाँ से चूज कर लेते हैं। तो इस प्रकार से आपको भी करना होगा। जैसे यहाँ से हम अपना कर लिए। अब उसके बाद दोस्तों आपको जो अगला सेक्शन आएगा आपका आएगा टाइम ऑफ बर्थ का। अगर आपको देना है दीजिए, नहीं देना है छोड़ दीजिए। यहाँ पे गोत्र का आएगा और गोत्र को लिखना होगा तो गोत्र पर क्लिक करके आपको यहाँ पे गोत्र लिखना होगा, नहीं तो ऐसे छोड़ दीजिए। इसके अगेन यहाँ पे आपका हॉबीज आएगा, हॉबीज पे क्लिक कीजिएगा और आपको हॉबीज लिखना होगा। जो भी आपका हॉबीज होगा उसे आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। तो यहाँ पे हम कुछ भी लिख दिए। लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका क्लम्जर है और यहाँ पे हाइट है, आपका जो भी हाइट होगा उसे आपको हाइट को चूज कर लेना है। जैसे यहाँ पे हम कुछ हाइट दिया हुआ है बहुत सारा, इसे हम यहाँ से हाइट को चूज कर लेते हैं। इसके अगेन आपका यहाँ पे रिलीजन और कास्ट दिया हुआ है, आप किस कास्ट से बिलोंग करते हैं, आपको यहाँ पे कास्ट का चयन करना होगा, नहीं करना है कोई बात नहीं है। इसके अगेन दोस्तों आपको अगला जो ऑप्शन यहाँ पे है ये आपका एजुकेशन का है। अगर आपको एजुकेशन भी चूज करना होगा तो आप यहाँ से अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन को भी चूज कर सकते हो। क्लिक करके आपको यहाँ पे एजुकेशन लिख देना है। जैसे हम यहाँ पे लिख दिए तो यहाँ से हमारा क्वालिफिकेशन हो गया। अब यहाँ पे जॉब भी लिखना है तो जॉब भी यहाँ पे लिख सकते हो, जो भी आपको जॉब में है उस जॉब को लिख सकते हो। तो अगला दोस्तों इसके अगेन जो आपको बताने वाले हैं तो आप आगे देखिएगा दोस्तों। अब नीचे आएंगे और यहाँ पे कुछ भी और ऐड करना होगा तो आपको यहाँ से ऐड करना होगा और आप लिख सकते हो। इतना ऐड कर लेने के बाद इतना हो जाने के बाद अब आपको फैमिली का जानकारी आपको ऐड करना होगा। तो यहाँ पे जो लिखा है फैमिली डिटेल्स, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपके फैमिली में कौन कौन है, जैसे यहाँ पे ग्रैंड फादर नेम आपको दिया हुआ है और यहाँ पे ग्रैंड मदर आपको दिया हुआ है यहाँ पे। तो इस प्रकार से जो लोग भी होंगे उसे आपको यहाँ पे चयन कर देना है। और दोस्तों इसके अगेन यहाँ पे फादर्स नेम दिया हुआ है, आपको फादर्स नेम यहाँ से लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे मदर्स नेम दिया हुआ है, आपको मदर्स नेम लिख देना है। तो इस प्रकार से आपको सब कुछ यहाँ पे फिलअप करना है। अभी आपको हम डेमो दिखा रहे हैं, यहाँ पे आपको हम डेमो इस तरह से लिख देते हैं देखने के लिए ही, समझने के लिए। तो आपको जिसमें जिसमें आपको फिलअप करना होगा आपको उसको वैसे वैसे आपको फिलअप कर देना है। उसके अगेन अगर कुछ और भाई बहन होंगे उसको भी ऐड करना होगा तो यहाँ पे ऐड मोर पे क्लिक करके आप यहाँ पे लिख सकते हैं सिस्टर। और इसके अगेन आपको जो भी यहाँ पे देखिए हमारा कीबोर्ड प्रोसेस काम नहीं कर रहा है, सिस्टर, और यहाँ पे अपने सिस्टर का नाम भी यहाँ पे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके दोस्तों अगेन आपको नीचे आना है और यहाँ पे दिया हुआ है कॉन्टैक्ट डिटेल्स, आपको इस पर क्लिक करना है और जो भी आपका मोबाइल नंबर है उसे इसमें लिखना है और अपने एड्रेस को लिखना है इसमें और ईमेल आईडी लिखना है तो लिख भी सकते हैं। इतना दोस्तों कर लेने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपका लिखा हुआ है सिंगल मल्टीपल फोटो। अगर आपको फोटो भी रिज्यूम में लगाना है तो आप लोग इस पर क्लिक करके अपने फोटो को भी लगा सकते हो। नहीं लगाना है आपको यहाँ पे जनरेट bio data पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करिएगा जो भी आप फिलअप किए हैं तो उस प्रकार से आपका यहाँ पे जनरेट होकर चला आएगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इतना ही हम लिखे हुए थे तो इतना ही हमारा आया हुआ है। अब इसके अगेन कुछ और लिखिएगा आप तो सब कुछ दिखाई देगा। अगर इसके ग्राफिक्स को चेंज करना है आप यहाँ पर नीचे ग्राफिक्स दिया हुआ है, क्लिक करके इसके ग्राफिक्स को भी आप लोग चेंज कर सकते हो। देखिए यहाँ पे चेंज हो गया। तो इस प्रकार से हम लोग रिज्यूम बनाना सीखते हैं, कैसे बनाना है और कैसे हम किसी को सेंड करते हैं। ये आपका बहुत शॉर्ट रिज्यूम है जिसको शादी ब्याह के लिए भेजना है तो उनके लिए शॉर्ट रिज्यूम बहुत ही कामयाब है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे इंटरेस्ट टॉपिक के साथ।